Bank of India A X A Credit Risk Fund के N A V में एक ही दिन में पचास परसेंट की गिरावट। म्यूचुअल फंड इंडस्ट्री में Franklin Templeton के छब्बीस हज़ार करोड़ के घोटाले के बाद एक और न्यूज़ छब्बीस अप्रैल को आया, जहां Bank of India A X A Mutual Fund ने अनाउंस किया कि वो अपने एन ए वी में पचास परसेंट की कमी कर रहे हैं, because बहुत सारे कॉर्पोरेट बॉन्ड्स को वो राइट ऑफ कर रहे हैं। Welcome to Fincurry, I am Puneet Singh. आज मैं आपको बताने वाला हूं बैंक ऑफ India के इस स्कीम के अंदर क्या हुआ। जैसा कि आप जानते हैं, काफ़ी सारे इन्वेस्टर्स, मैं और आप, हम लोग आ, कई बार सेफ्टी के नज़रिए से म्यूचुअल फंड्स में इक्विटी स्कीम्स जो शेयरों में पैसा लगाती हैं वहाँ पैसा ना लगाकर हम डेट स्कीम्स में पैसा लगाते हैं। डेट स्कीम जो नॉर्मली कॉर्पोरेट के या गवर्नमेंट के बॉन्ड्स खरीदती हैं, ये रिलेटिवली सेफर माना जाता है। रिटर्न्स तकरीबन लेस होते हैं सात आठ से बारह परसेंट के बीच में, लेकिन सेफ्टी बहुत होती है। इसीलिए हम लोग में से काफ़ी सारे जो लोग हैं वो डेट स्कीम्स में पैसा लगाते हैं। यही देखा गया कि यही डेट स्कीम्स के अंदर जहां Franklin Templeton में छब्बीस हज़ार करोड़ रुपए का नुकसान होने का या एक अनसर्टेनिटी बनी हुई है, वहीं ये Bank of India A X A Mutual Fund की एक डेट स्कीम है जिसका नाम है क्रेडिट रिस्क फंड। ये स्कीम जो दो हज़ार पंद्रह में अनाउंस हुई थी, इसको इसके जो मेन एडवाइज़र हैं वो एक बहुत बड़ी रेपुटेशन के साथ global private equity player K K R हैं। वो एडवाइस देते हैं इस स्कीम के अंदर कहां पर बॉन्ड्स खरीदे जाएं। उनकी एडवाइस के बाद भी जो सत्रह सौ करोड़ रुपए इस स्कीम में लगाए गए थे, उनकी वैल्यूएशन आज लगभग सत्तर परसेंट डाउन हो गई है और एक ही दिन में पचास परसेंट एन ए वी डाउन हुई। इसका मतलब क्या है? अगर आपने सौ रुपये दो हज़ार पंद्रह में स्कीम में लगाए हैं तो आज तकरीबन उसकी वैल्यू, फॉरगेट अबाउट इंटरेस्ट, आपको कैपिटल जो सौ रुपये लगाया था वही थर्टी रुपीज़ रह गया है, तकरीबन सेवेंटी परसेंट का कैपिटल इरोजन। ये बहुत बड़ा एक क्वेश्चन बन गया है, अनसर्टेनिटी बन गई है मेरे और आपके, जो हम जैसे इन्वेस्टर्स होते हैं जिनको फाइनेंशियल जो एजुकेशन भी थोड़ा कम होता है, हम बस एडवाइस पर मान लेते हैं कि कहाँ पैसा लगाएं और पैसा लगा देते हैं। जबकि एक रेपुटेशन था डेट स्कीम्स के अंदर कि ये पैसा हमेशा सेफ होता है, बट ये पैसा भी सेफ नहीं हुआ। आइए जानते हैं क्विकली कि ये स्कीम के अंदर क्या हुआ ऐसा। दो हज़ार पंद्रह में जब ये स्कीम अनाउंस हुई, बहुत ही बड़े फैनफेयर के साथ KKR का रेपुटेशन था, उनकी एडवाइस थी। जब लोगों ने पैसा लगाया तो यही स्कीम के अंदर इन लोगों ने ज़्यादा प्रॉफिट दिखाने के लिए जो बॉन्ड्स की जो लोअर रेटिंग वाले स्कीम्स होती हैं, एक होता है triple A double A ratings और एक होता है बिलो डबल ए रेटिंग्स वाले बॉन्ड्स। तो ज़्यादा प्रॉफिट कमाने के लिए इस क्रेडिट रिस्क फंड ने जो कम ज़्यादा रिस्की और ज़्यादा प्रॉफिट दिखाने वाले जो कंपनियां हैं उनके बॉन्ड्स उन्होंने खरीदे। कुछ नाम मैं लेना चाहूँगा, जैसे Resonance जो आई I T Kota की कंपनी है, Accelerated Education गौतम थापर जो क्रॉम्पटन ग्रीव्स के हैं उनकी एक कंपनी है अवांथा कैपिटल, या C C D लें, और भी कुछ चार पांच ऐसी कंपनियां हैं जो नामी गिरामी हैं। ये सारी कंपनियों में इस बॉन्ड्स ने पैसे लगाए, स्कीम ने पैसे लगाए इन कंपनियों के बॉन्ड्स में। ये बॉन्ड्स जनरली इश्यू हुए थे आठ, नौ, दस, बारह परसेंट के इंटरेस्ट पे। ये देखा गया आउट ऑफ सेवनटीन हंड्रेड करोड़ रुपये करीब करीब सात सौ से आठ सौ करोड़ रुपए इन सारी कंपनियों में लगाए गए। पहले चार साल तक तो ये कंपनियां का इस ये स्कीम बहुत अच्छा रिटर्न दे रही थी, तकरीबन दस से ग्यारह परसेंट सालाना। बट दो हज़ार अठारह आते आते इन्होंने जो क्रेडिट रिस्क फंड है उन्होंने एक पैसा लगाया था I L N F S के अंदर। I L F S के स्कैम के बाद इसमें थोड़ी सी गिरावट आई, बट फिर भी ये क्रेडिट रिस्क फंड मैनेज होता रहा। बट लास्ट ईयर जून जुलाई में एक झटका आया जहां पर D H F L Dewan housing finance limited के जो रेटिंग है उन्हें घटाया गया और उसने डिफॉल्ट करना शुरू किया। तब से इस रिस्क फंड के अंदर थोड़ा नुकसान आना शुरू हुआ। बट इस साल जनवरी के बाद बहुत सारी कंपनियों में ये घबराहट आई, because जो स्कीम ने इन बॉन्ड्स में पैसा लगाया था वो कंपनियां ही आजकल ना तो इंटरेस्ट दे रही हैं इस डेट स्कीम्स को, ना ही वो कैपिटल वापस कर रही हैं। तो अभी जो लेटेस्ट नाम आए हैं उन्होंने जो दीवान हाउसिंग की जो मार्केट वैल्यूएशन है उनको पचास से नब्बे परसेंट तक राइट ऑफ कर दिया है। और Avantha, R K V enterprise, Dinram holding जो टी वी एस मोटर्स की लॉजिस्टिक कंपनी है, और एक अमांता हेल्थ केयर है ऐसे, और एक आर के वी एंटरप्राइज है, ऐसी सारी कंपनियों के अंदर पचास परसेंट तक का पैसा इस क्रेडिट रिस्क फंड स्कीम का डूब गया है। तो आप सोचिए कि इस डेट रिस्क फंड को काफ़ी बड़ा नुकसान है। क्या ये पैसा वापस मिलेगा? एक बहुत बड़ा क्वेश्चन और घोटाला है। इसी के अंदर जो उनके ग्लोबल प्राइवेट इक्विटी प्लेयर हैं KKR, उनके ऊपर भी एक क्वेश्चन आ रहा है, because जो KKR ने इस म्यूचुअल फंड को अनाउंस, इनको एडवाइस किया था, KKR ने अपना खुद का पैसा भी इन कंपनियों में लगाया था। तो क्या नेक्सस है पता नहीं, बट होपफुली इस स्कीम के अंदर ये इन्वेस्टिगेशन होना चाहिए और हमें भी थोड़ा ध्यान रखना चाहिए कि किस तरह के फंड्स में हम पैसा लगा रहे हैं। तो क्या अब हमारे को फ्यूचर में हो, क्या होने वाला है, किस तरीके से डेट स्कीम्स के अंदर रिकवरी आएगी? एक रे ऑफ होप जरूर आई है फ्रैंकलिन फियास्को के बाद। आज रिजर्व बैंक ऑफ India ने एक स्पेशल विंडो म्यूचुअल फंड के लिए अनाउंस की है जिसका नाम है S L F special liquidity facility, जहां पर अगर म्यूचुअल फंड्स के पास बहुत सारे रिडेम्पशंस आए, यूनिट्स को बेचने के बाद रिटेलर्स पैसे मांगें और अगर म्यूचुअल फंड के पास पैसे ना हो तो बजाय वो यूनिट सेल करने के गवर्नमेंट से बैंक के द्वारा लोन ले सकती है। बैंक्स आर बी आई ये पैसा एस एल एफ के अंडर बैंक्स को देंगे और बैंक्स फर्दर ये म्यूचुअल फंड को with in ninety days lend करेंगे। पचास हज़ार करोड़ रुपए की एक कैश रिजर्व दे दिए गए हैं जिसमें इंटरेस्ट रेट, रेपो रेट तकरीबन three point seven five percent के आसपास चार्ज होगा। तो म्यूचुअल फंड अगर चाहें और बहुत मजबूरी हो तो वहां से पैसा बोरो करके निवेशकों को दे सकते हैं। तो एक Franklin Templeton में शायद एक रे ऑफ होप बनी है। Hopefully in Bank of India also कुछ रिकवरी आए और हमारे और आपके जो पैसे होते हैं वो शायद वापस आने का चांस हो। इसलिए जस्ट कीप वॉचिंग। मैं Fincurry में आपको बहुत सारे आगे स्कीम्स और चीज़ें बताऊंगा जहां पर आपको अलर्ट रहना पड़ेगा, because आपका पैसा आपका है और ये आपकी जिम्मेदारी है। India में फाइनेंशियल एजुकेशन बहुत कम है, ये स्कूलों में नहीं सिखाई जाती है। लोग सिर्फ टिप्स पे बात करते हैं और मैं बार बार बोलता हूँ, टिप्स सिर्फ होटल में दी जाती है, रेस्टोरेंट में दी जाती है। यहाँ पर आपको थोड़ी बहुत नॉलेज बहुत ज़रूरी है, किधर पैसा लगाएं, कहाँ पैसा लगाएं। Till then keep watching Fincurry. Thank you, bye bye.